शहर में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मरीजों को लेकर प्रशासन लगातार मॉनिटरिंग कर रहा है। वहीं कलेक्टर मनीष सिंह ने शहर के लोगों को अब और सावधानी बरतने की सलाह भी दी है। इंदौर में बढ़ते संक्रमण के बावजूद शहर में अस्पतालों की स्थिति सामान्य है। वहीं कोरोना की दूसरी लहर में कोरोना के डेल्टा वेरिएंट ने जितनी तबाही मचाई थी, उसको याद कर आज भी शहर के लोगों की रूह कांप जाती है। तीसरी लहर में फिर से एक बार डेल्टा वेरिएंट के पेशेंट देखने को मिल रहे हैं। हालांकि इस बार संक्रमण की रफ्तार पिछली बार से काफी अधिक है, लेकिन इंदौर में बम्पर वैक्सीनेशन के कारण ही आज शहर में सत्रह हजार से अधिक एक्टिव मरीज होने के बावजूद भी स्थिति सामान्य बनी हुई है। वहीं कलेक्टर मनीष सिंह की माने तो अभी भी डेल्टा के मरीज मिल रहे हैं और उन्हीं को ऑक्सीजन की ज्यादा जरूरत पड़ रही है।
बहुत कम मात्रा में डेल्टा वेरिएंट भी है, तो जिनको डेल्टा वेरिएंट हो रहा है उनको थोड़ी ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट या लंग इन्वॉल्वमेंट उनका हो रहा है, संख्या बहुत ही कम है वो, किंतु फिर भी लोगों को सतर्क रहने की आवश्यकता है, क्योंकि इतनी बड़ी संख्या जब आना शुरू होती है उसमें डेल्टा वेरिएंट का भी खतरा बना रहता है। तो इन सबको ध्यान में रख के लोगों को अपना दैनंदिनी जीवन जो जी यहाँ पर रोज़मर्रा के अपने व्यापार में, बिजनेस में, नौकरी में लगे हैं, रखना चाहिए कि ओमिक्रॉन में उतना सिम्टम्स नहीं है, तीन चार दिन में डाउन हो जाता है वो, किंतु अगर डेल्टा हो जाता है तो उसमें चाहे अरबिंदो हो, चाहे बॉम्बे हॉस्पिटल हो, चाहे अन्य अस्पताल हो, वहाँ लंग इन्वॉल्वमेंट के साथ में लोग हैं, वहाँ पर ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट में भी हैं और आईसीयू में भी हैं।
वहीं ज्यादातर निजी अस्पतालों के आईसीयू में कोरोना पेशेंट अपना इलाज करवा रहे हैं। हालांकि इंदौरियों को अभी भी सतर्क रहने की जरूरत है। Bureau report, MP news, Indore.